मैं बहुत आदर सम्मान इस भारत के अंदर कुछ जो संस्थाएं हैं जिनके ऊपर हम गर्व कर सकते हैं, उनमें भारत का सर्वोच्च न्यायालय, भारत की न्याय व्यवस्था है। उस न्याय व्यवस्था को भी उस जकड़न से निकालना है जिसमें एक एक हज़ार पेज के वो लोग डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाते हैं, पाँच पाँच हज़ार पेज की चार्जशीट फाइल होती है और उसके लिए समय फिर पढ़ने पढ़ाने का नहीं मिलता। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ेगा, जिसके लिए सभी प्रयासरत हैं। पीछे रमन्ना साहब आए, उन्होंने भी बताया था, ललित साहब ने भी बताया था, और ये सब लोग भविष्य के Chief Justice हैं हमारे या, या इस कर्णधार हैं। इनके माध्यम से इस देश में ये परिवर्तन आए कि न्याय व्यवस्था में त्वरित न्याय हो, जल्दी न्याय मिले, और उसके लिए ये पुरानी वो कोर्ट हटानी पड़ेगी कि हज़ारों गुनहगार बच जाएं तो कोई बात नहीं, एक बेगुनाह को गुनहगार सिद्ध ना करो। इतना बड़ा डिफरेंस वो दे रखा है रेशो का, वो नहीं होना चाहिए। गुनहगार का मोटा मोटा पता चल जाता है तीन दिन में, पाँच दिन। तो मीडिया ट्रायल कर करा के और उसका सत्यानाश होता है। ट्रायल फास्ट हो, न्यायपूर्ण हो, इसके लिए भारत की व्यवस्था नीचे से ऊपर तक और भारतीय भाषाओं में जिसके लिए जोर दिया जा रहा है। इस देश के दो दुर्भाग्य, पूजा पाठ हम करते हैं उसकी भाषा में नहीं आती, न्याय व्यवस्था उसकी भाषा आम लोगों को नहीं मालूम, तो कैसे देश चलेगा? उसे पता ही नहीं लिटिगेंट को क्या हो रहा है। पिछले एक डेढ़ महीने से हमारे रजनीश जी जा रहे हैं हाई कोर्ट में, देख रहे हैं तमाशा। तीन बजे केस लगेगा, चार बजे आके फिर अगले दिन के लिए, फिर अगले दिन के लिए चार चार पाँच पाँच लाख रुपए रोज़ की फीस लेने वाले ने जो वकील हैं उन्होंने कब्जा कर रखा है व्यवस्था पे। और हमारे जो न्यायाधीश हैं जिनको पूरे महीने में उतने नहीं मिलते जितने उनको एक दिन की पेशी में मिलते हैं, तो इस व्यवस्था को भी कौन तोड़ेगा?
I was impressed by the kind words spoken by Nand Kishore Garg ji, and I'm thankful to him for reminding me that cases are not being heard. Sir, believe me, we are working very hard, very hard. But the problem is, as you rightly pointed out, that some of the lawyers, they take fees and then they get the matter adjourned. We are trying to control that issue, but at the end of the day, we have to accommodate people. But I can speak about myself. I reach court every day at 9 a.m.